नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में कक्षा एक से पाँच तक के सभी स्कूल आठ जनवरी तक बंद। Jharkhand के सरकारी, गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक सहित तथा निजी स्कूलों में कक्षा एक से पाँच की कक्षाएं आठ जनवरी तक संचालित नहीं होगी। इस अवधि में इन कक्षाओं के बच्चों का पठन पाठन नहीं होगा। राज्य सरकार ने शीतलहर को देखते हुए यह निर्णय लिया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो के आदेश पर विभाग ने मंगलवार को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। बता दें, नौ जनवरी से इन कक्षाओं के बच्चों का सामान्य रूप से पठन पाठन शुरू होगा। विभाग द्वारा जारी आदेश के अनुसार भले ही आठ जनवरी तक कक्षा एक से पाँच के बच्चों का पठन पाठन नहीं होगा, लेकिन सभी शिक्षक स्कूल आएंगे। इस दौरान वे स्कूल से संबंधित सभी अभिलेख अपडेट करेंगे तथा ऑनलाइन डाटा एंट्री करेंगे। इस अवधि में कक्षा एक से पाँच के बच्चों को मिड डे मील भी दिया जाएगा। बता दें, विभाग ने मंगलवार को शुरू में सिर्फ सरकारी स्कूलों के लिए आदेश जारी किया था, बाद में इसे सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक तथा निजी स्कूलों में भी लागू करने का संशोधन आदेश जारी किया है। राशन कार्ड धारकों को अब एक साल तक मिलेगा मुफ्त अनाज। केंद्र सरकार ने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के लाभार्थियों को बड़ी राहत दी है। अब राशन कार्ड धारकों को हर महीने सरकार की ओर से दिए जाने वाला अनाज मुफ्त में मिलेगा। सरकार एक साल तक प्रति व्यक्ति पाँच किलो अनाज मुफ्त उपलब्ध कराएगी। फ्री में अनाज वितरण की यह योजना दिसंबर 2023 तक लागू रहेगी, जिसे पीडीएस के तहत आने वाले लाभार्थियों को फायदा होगा। केंद्र ने कोरोना के कारण प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को शुरुआत किया था। इस योजना के तहत लाभुकों को फ्री में अनाज देने का प्रावधान था। अब इस योजना को बंद करने के बाद एनएफएसए के तहत मिलने वाले अनाज को एक साल तक के लिए फ्री कर दिया गया है। जनवरी से यह योजना लागू कर दी गई है। Jharkhand में मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा को लेकर जैक अध्यक्ष की बैठक। Jharkhand में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा मार्च में होगी। होली के बाद Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा दसवीं व बारहवीं की परीक्षा आयोजित करने की तैयारी की जा रही है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो की माने तो राज्य सरकार से प्राप्त निर्देशों का पालन करते हुए परीक्षा आयोजित की जाएगी। एक ही बार में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। बता दें, Jharkhand में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा का इंतजार कर रहे लाभार्थियों के लिए अच्छी खबर है। इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई है। होली के बाद मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा का आयोजन किया जाना है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा जैक में होली के बाद मैट्रिक व इंटर की परीक्षा ली जाएगी। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि तेरह और चौदह मार्च से परीक्षा हो सकती है।
सुनो द्रौपदी थीम पर Ranchi के खादी मेला में नुक्कड़ नाटक। Ranchi के मोराबादी मैदान में खादी मेले का आयोजन किया गया है। इसमें बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। अच्छी बिक्री से कारोबारियों में भी उत्साह है। इस मौके पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जा रहा है। मंगलवार को सुनो द्रौपदी थीम पर नुक्कड़ नाटक किया गया, जिसके जरिए कलाकारों ने महिलाओं को जागरूक करने की कोशिश की है। बता दें, 4 जनवरी को खादी फैशन शो का आयोजन किया जाएगा। मॉडल खादी के परिधानों को नए अंदाज में पेश करेंगे। खादी और सरस के उत्पादों को लोगों का प्यार मिल रहा है। लोग जमकर खरीदारी भी कर रहे हैं। अलग अलग राज्यों से आए बुनकर, कारीगर, हस्तशिल्पर काफ़ी उत्साहित नजर आ रहे हैं। Ranchi के चान्हो में आठवीं की छात्रा से गैंगरेप। Ranchi जिले के चान्हो थाना क्षेत्र में एक नाबालिग छात्रा से गैंगरेप का मामला सामने आया है। इस मामले को लेकर पीड़िता की ओर से मंगलवार को प्राथमिकी दर्ज कराई जाने के बाद चान्हो पुलिस ने गैंगरेप के दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि तीसरा आरोपी फरार है। इसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। बताया जा रहा है कि गैंगरेप के बाद आरोपियों ने पीड़िता को धमकी भी दी थी कि किसी को बताने पर वे पूरे परिवार को जान से मार देंगे। इसके बाद मामले को रफा दफा करने को लेकर उन्होंने पैसे का प्रलोभन भी दिया था। पीड़िता द्वारा दर्ज कराई गई प्राथमिकी के अनुसार आठवीं की कक्षा में पढ़ रही छात्रा के साथ गैंगरेप की घटना 26 दिसंबर को घटी थी। 17 फरवरी से Ranchi के खेलगांव में सांसद खेल महोत्सव का आयोजन। सांसद खेल महोत्सव को लेकर मंगलवार को Ranchi के सांसद संजय सेठ के अरगोड़ा स्थित केंद्रीय कार्यालय में बैठक हुई। इसमें महोत्सव के आयोजन सहित कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा हुई। यह निर्णय लिया गया कि Ranchi लोकसभा क्षेत्र के सभी विधानसभा क्षेत्र Ranchi, हटिया, कांके, खिजरी, ईचागढ़, सिल्ली क्षेत्रों के खिलाड़ियों को इस महोत्सव में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। इसके लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 20 जनवरी से शुरू होगी, जो 5 फरवरी तक चलेगी। वहीं 17, 18 और 19 फरवरी को Ranchi के खेलगांव स्थित मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में सांसद खेल महोत्सव का आयोजन होना है। घने कोहरे की चादर में पलामू। मेदिनीनगर शहर में सुबह चार बजे से सात बजे तक नौ डिग्री तापमान रिकॉर्ड किया गया। दोपहर तक बढ़ते हुए तापमान 20 डिग्री तक पहुंचा। अपराह्न तीन बजे के बाद फिर से तापमान गिरने लगा। बता दें, पूरे दिन शहर घने कोहरे से लिपटा रहा। इससे वाहन परिचालन में दिक्कत हुई। वाहनों का परिचालन भी आम दिनों की अपेक्षा कम हो रहा है। बता दें, मेदिनीनगर शहर की बात करें तो यहाँ अमूमन रात को आठ बजे के बाद ही दुकानें बंद होने लगती है, पर ठंड की वजह से शाम को पाँच बजे ही अधिकतर दुकानें बंद होने लगी। सबसे अधिक परेशानी फुटपाथ दुकानदारों को हुई। दिन में भी ये अपनी दुकानों के पास आग जलाकर तापते हुए नजर आए।
जयपाल सिंह मुंडा की जयंती पर आदमकद प्रतिमा का अनावरण। केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा ने मंगलवार को जयपाल सिंह मुंडा की जयंती के अवसर पर टकरा में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि जयपाल सिंह मुंडा देश के महान हॉकी खिलाड़ी थे। उन्होंने आज़ादी से पहले खेल में देश का प्रतिनिधित्व किया। वे संविधान निर्माण में भी आदिवासियों की आवाज़ बनकर उभरे, आदिवासी समाज का मार्गदर्शन किया। हम उनके सपनों को पूरा करने को लेकर प्रतिबद्ध हैं। इस मौके पर उन्होंने समाधि स्थल पर जाकर श्रद्धांजलि अर्पित की और जयपाल सिंह मुंडा की आदमकद प्रतिमा का अनावरण किया। झामुमो ने कहा, भाजपा के शासनकाल में भंग हुई पारसनाथ की पवित्रता। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने जैन धर्म के आस्था के केंद्र पारसनाथ स्थित समेत शिखर जी को लेकर हेमंत सरकार पर आरोप लगाने की कोशिशों का कड़ा विरोध किया है। मंगलवार को पार्टी के कैंप कार्यालय में केंद्रीय समिति के सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि पारसनाथ समेत शिखर जी को पर्यटन स्थल घोषित किए जाने का निर्णय तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास के शासनकाल में हुआ था। रघुवर सरकार के समय दो गजट जारी हुए थे। उन्होंने मीडिया से आग्रह किया है कि सच्चाई को जानकर बातें रखें। आज इस मुद्दे को लेकर पाखंड और राजनीति करने वाले भाजपा नेता भूल गए हैं कि पारसनाथ को पर्यटक स्थल पूर्व की रघुवर सरकार और केंद्र की मोदी सरकार ने घोषित किया था। सुप्रियो ने कहा है कि भाजपा झूठ और फरेब की राजनीति करती है। विधायक समरी लाल के पक्ष में नहीं पहुँचे गवाह। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस संजय प्रसाद की अदालत में विधायक समरी लाल के निर्वाचन को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। मंगलवार को समरी लाल की ओर से आधिकारिक गवाहों की गवाही होनी थी, लेकिन कोई भी गवाह अदालत नहीं पहुँचा। इस पर अदालत ने नाराजगी जताई है। अदालत ने कहा है कि उन्हें पहले ही गवाही के लिए समन किया गया था। अगर अधिकारी कोर्ट के समन को नहीं मानते हैं तो कोर्ट कड़ा रुख अपना सकती है। मामले में अगली सुनवाई बुधवार को होगी। दिसंबर 2022 में अदालत ने रांची विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार, आरएमसी के अधिकारी श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार को समन कर गवाही दर्ज कराने का निर्देश दिया था। जैन प्रतिनिधिमंडल की cm Hemant से जल्द होगी मुलाकात। राज्य सरकार गिरिडीह के पारसनाथ स्थित समेत शिखर जी को धार्मिक पर्यटन स्थल के रूप में घोषित करने को तैयार है, लेकिन जैन समाज वर्ष 2019 में राज्य सरकार द्वारा उस अधिसूचना को निरस्त करने की मांग पर अड़ा हुआ है, जिसके तहत पारसनाथ को अंतर्राष्ट्रीय महत्व का पर्यटन स्थल घोषित किया गया है। राज्य सरकार इस अधिसूचना में पर्यटन स्थल के साथ धार्मिक स्थल जोड़ने को तैयार है। समेत शिखर जी के लिए जयपुर में जैन मुनि की समाधि के सवाल पर राज्य के पर्यटन कला संस्कृति मंत्री हफीजुल हसन ने कहा है कि जैन समाज की आस्था का पूरा ख्याल रखा जाएगा। राज्य सरकार इसका समाधान निकालने का प्रयास कर रही है। उन्होंने कहा है कि सोमवार को उनसे मिलने पहुँचे जैन समाज के प्रतिनिधिमंडल को इसका आश्वासन भी दिया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ प्रतिनिधिमंडल की बैठक शीघ्र कराई जाएगी ताकि इसका समाधान निकल सके।
निजी एजेंसी को मिलेगी सरकारी स्कूलों में साइंस लैब की स्थापना की जिम्मेदारी। राज्य में पहली बार सरकारी स्कूलों में साइंस लैब की स्थापना से लेकर उसके रख रखाव तथा शिक्षकों के इसके लिए आवश्यक प्रशिक्षण की जिम्मेदारी निजी क्षेत्र को दी जाएगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इसे लेकर एजेंसी के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें, राज्य में स्कूल ऑफ एक्सीलेंस व आदर्श स्कूलों में विकसित किए जा रहे 405 स्कूलों तथा पूर्व से संचालित उनसठ मॉडल स्कूलों में साइंस लैब को लेकर नई व्यवस्था अपनाई गई। परिषद द्वारा लिए गए निर्णय के अनुसार चयनित एजेंसी भौतिकी, रसायन विज्ञान तथा जीव विज्ञान की लैब की स्थापना के साथ साथ उसका तीन साल तक रख रखाव की भी जिम्मेदारी संभालेगी। बोकारो के नावाडीह में शिक्षिका ने छात्र को डंडे से मारा, कट गई बच्चे की उंगली। नावाडीह प्रखंड स्थित उत्क्रमित मध्य विद्यालय चिरूडीह के कक्षा दो के दस वर्षीय छात्र लक्ष्मण कुमार को होमवर्क नहीं करने पर सहायक शिक्षिका बसंती देवी ने इस कदर पीटा कि उसके बाएं हाथ के बीच की उंगली का ऊपरी भाग कट गया। इसके बाद स्वजन ने विद्यालय पहुंचकर हंगामा किया। तब विद्यालय प्रबंधन समिति के अध्यक्ष सरिता देवी ने निजी चिकित्सक डॉक्टर जितेंद्र कुमार से प्राथमिकी उपचार कराया। छात्र को पीटे जाने की घटना सोमवार को दोपहर लगभग डेढ़ बजे की बताई जा रही है। इस घटना से स्थानीय ग्रामीणों में आक्रोश है। लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने कसी कमर। Jharkhand में भाजपा 2024 के लोकसभा चुनाव में 14 सीटों पर कमल खिलाने के उद्देश्य से कमर कस रही है। इसकी शुरुआत पिछले सात जनवरी को पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा लोकसभा क्षेत्र से देश के गृह मंत्री अमित शाह करेंगे। भाजपा ने पहले चरण में उन लोकसभा क्षेत्रों को फोकस किया है जहां पिछली बार के चुनाव में कमल नहीं खिल पाया था। Jharkhand के चाईबासा व राजमहल सीट पर भाजपा लोकसभा चुनाव नहीं जीत पाई थी। राजमहल में झामुमो तो चाईबासा में कांग्रेस ने चुनाव जीता था। रामगढ़ में आग लगने से दरोगा के कमरे में तड़ातड़ चली गोली। रजरप्पा थाना परिसर में स्थित पुलिस अवर निरीक्षक राम वृक्ष प्रसाद के कमरे में मंगलवार की सुबह अचानक बिजली के शॉर्ट सर्किट से भीषण आग लग गई। आग इतनी तेज से फैली कि देखते ही देखते कमरे में रखे सभी सामान जलकर राख हो गए। इस दौरान थाने में एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। बता दें, आग लगने के कारण कमरे में गोलियों की तड़तड़ाहट गूंजने लगी। दरअसल कमरे में बैग में रखे पिस्टल के साथ रखी दर्जनों गोलियां फूटने लगी। कुछ गोलियां बैग से छिटकर दरवाजे में जा लगी, जो कुछ गोलियों कमरे की दीवारों में जाकर टकराई। सात जनवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चाईबासा। सात जनवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के चाईबासा दौरे को सफल बनाने के लिए सोमवार को रघुनाथपुर में भाजपा नीमडीह पश्चिम के अध्यक्ष चीनीवास महतो की अध्यक्षता में कार्यकर्ताओं की बैठक हुई। इस अवसर पर निर्णय लिया गया कि पाँच जनवरी को चांडिला डैम स्थित शीश महल में भाजयुमो का मिलन समारोह सह वन भोज आयोजित किया जाएगा। भाजपा नेता चंद्रमोहन दास ने कहा है कि सात जनवरी को चाईबासा में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के जनसभा में ईचागढ़ विधानसभा से लगभग पाँच हजार कार्यकर्ता चाईबासा जाएंगे।
न्यू ईयर पार्टी में प्रतिबंधित मांस खाने का दबाव। नए साल का जश्न पूरी दुनिया में लोगों ने अपने अपने ढंग से मनाया है। कोई कहीं घूमने निकला तो किसी ने घर पर रहकर अपने परिवार और दोस्तों के साथ वक्त बिताया तो किसी ने अपनी पसंद के पकवानों का लुत्फ उठाया। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने नए साल के जश्न में कुछ लोगों को भंग डाला है। बता दें, उसे ज़बरदस्ती शराब और प्रतिबंधित मांस खिलाने का प्रयास किया गया और इनकार करने पर मारपीट तक की गई। मालूम हो कि राधानगर थाना क्षेत्र की पश्चिमी उधवा पंचायत के पाकिजा मोड़ स्थित टावर के समीप 31 दिसंबर की रात को कुछ लोगों ने कथित तौर पर अनुसूचित जाति के एक व्यक्ति को जबरन प्रतिबंधित मांस खिलाने तथा मदिरा पिलाने का प्रयास किया। जब उसने प्रतिबंधित मांस खाने तथा शराब पीने से मना किया तो चार पांच व्यक्तियों ने उसकी जमकर पिटाई कर दी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया है। Jharkhand के कोडरमा में नजर आ रही मासूमों के हौसले की उड़ान। Jharkhand के कोडरमा जिले के अबरक खदान क्षेत्रों के सुदूरवर्ती गांवों में जहां बचपन दम तोड़ देता था, वहां अब मासूमों के हौसले उड़ान भर रहे हैं। बता दें, इन गांवों में अड़तीस सौ बालिकाओं ने यहां डोमचांच इलाके के प्रखंड मैदान में आयोजित अनोखे सत्यार्थी खेल महोत्सव में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। महोत्सव की सबसे अनोखी और विशेष बात यह रही है कि इसमें भाग लेने वाले बच्चे कभी माइका में बाल मजदूरी करने के लिए अभिशप्त थे। खेल कूद उनके लिए सपनों की तरह ही था। महोत्सव का आयोजन 500 से ज़्यादा बाल मित्र ग्राम की बाल पंचायतों के चाइल्ड लीडर्स के नेतृत्व में किया गया। पैरामिलिट्री फोर्स व पुलिस ने 30 एकड़ में लगे अफीम को नष्ट किया। खूंटी जिले में चल रहे अफीम और अवैध शराब के खिलाफ अभियान के क्रम में मंगलवार को पैरामिलिट्री फोर्स और जिला पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई की है। इसमें विभिन्न गांवों में लगे 30 एकड़ में पोस्ता की फसलों को नष्ट कर दिया गया। एक अवैध चुलाई शराब की भट्टी को ध्वस्त करते हुए 150 किलोग्राम महुआ के जावा को भी बर्बाद कर दिया गया। बता दें, खूंटी के एसपी अमन कुमार ने बताया कि सोयको थाना क्षेत्र के गिंडुंग और मुरहू थाना क्षेत्र के बगमा गांव में एक एक एकड़ में लगी पोस्ता की फसलों को नष्ट किया गया। Jharkhand सरकार में पिछड़ों के साथ उपेक्षा का लगाया आरोप। राज्यसभा सांसद सह जदयू के Jharkhand प्रदेश अध्यक्ष खीरू महतो ने Jharkhand ओबीसी आरक्षण मंच के अध्यक्ष कैलाश यादव से उनके धुरवा टंकी साइट स्थित आवास पर पहुंचकर शिष्टाचार मुलाकात की। अध्यक्ष कैलाश यादव ने सांसद खीरू महतो को शॉल ओढ़ाकर सम्मानित किया। बता दें, मंच के अध्यक्ष कैलाश यादव ने सांसद खीरू महतो से कहा है कि Hemant सरकार में राज्य के लगभग साठ फीसदी ओबीसी एवं चौदह फीसदी अनुसूचित जातियों की हालात बेहद दयनीय है। उन्होंने कहा है कि ओबीसी को सत्ताईस और अनुसूचित जाति को चौदह फीसदी आरक्षण सीमा बढ़ाने की अधिसूचना राज्य सरकार को स्वयं जारी करनी चाहिए थी।
भाकपा माओवादी को झटका, एक साथ आठ नक्सलियों ने किया आत्मसमर्पण। Jharkhand में आठ नक्सलियों ने एक साथ आत्मसमर्पण कर दिया है। इससे भाकपा माओवादियों को बड़ा झटका लगा है। बताया जा रहा है कि सभी को बुधवार को सामने लाया जाएगा। साल 2023 के पहले ही महीने में Jharkhand में नक्सलियों को तगड़ा झटका लगा है। बता दें, महिला नक्सली सरिता सरदार जयराम सहित आठ दुर्दता नक्सलियों ने पुलिस के सामने हथियार डाल दिए हैं। जानकारी के अनुसार सभी आत्मसमर्पण करने वाले नक्सली कोल्हान इलाके से आते हैं। समेद शिखर को लेकर जैन समाज का देशव्यापी विरोध। गिरिडीह में पारसनाथ स्थित जैन धर्म के सबसे पवित्र स्थल समेद शिखर को लेकर Jharkhand सरकार के फैसले को विरोध। जैन समुदाय के लोग का देशव्यापी विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया है। सरकार के आदेश के विरोध में जयपुर में जैन धर्म गुरु ने तीन दिसंबर को अपना प्राण तक त्याग दिया। Jharkhand सरकार के फैसले के विरोध में इंदौर, जयपुर और गुजरात के विभिन्न शहरों में भी विरोध जारी है। वहीं तीन दिसंबर को Ranchi में जैन समुदाय के लोगों ने मौन जुलूस निकालकर सरकार की नीतियों का विरोध किया। Jharkhand आएँगे बिहार के सीएम नीतीश कुमार। Jharkhand में जनता दल यूनाइटेड अपने संगठन को मजबूती करने की कवायद में जोर शोर से लग गया है। इसी को लेकर प्रदेश कार्यालय में बुधवार को Ranchi जिला जदयू की बैठक आयोजित की गई है। इस बैठक में Ranchi जिला में रहने वाले सभी पदाधिकारी, प्रकोष्ठ के अध्यक्ष, जिला के पदाधिकारी और प्रखंड अध्यक्ष सहित वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। बैठक को लेकर पार्टी के मुख्यालय प्रभारी और जदयू के वरिष्ठ नेता श्रवण कुमार ने बताया है कि आने वाले चुनाव में संगठन को कैसे मजबूत किया जाए और राज्य में पार्टी का कैसा विस्तार हो, इस पर मंथन किया जाएगा। Jharkhand में दूसरे राज्यों की रिपोर्ट पर तय होगा आंदोलनकारियों के सम्मान और सुविधा का पैमाना। आंदोलन की उपज Jharkhand है, लेकिन राज्य बनने के लिए प्रदर्शन करने वाले, जेल जाने वाले, पुलिस की लाठियां खाने वाले, सड़क जाम करने वाले खुद राजनीति का हिस्सा बनकर रह गए। बेशक Jharkhand आंदोलनकारियों और उनके आश्रितों के सम्मान और हक के लिए सरकार ने कुछ नियम जरूर बनाए, लेकिन जब बात सम्मान राशि और सुविधा बढ़ाने की होती है तो सरकार दूसरे राज्यों में मिलने वाली सुविधाओं से जुड़ी रिपोर्ट मांगने की बात करने लगती है। बता दें, अब सवाल यह है कि चिन्हित Jharkhand आंदोलनकारियों को किस तरह की सुविधा और लाभ दी जाती है, इसका जवाब जानते ही सोच में पड़ जाएँगे। बता दें, तत्कालीन अर्जुन मुंडा सरकार ने सात मई 2012 को गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग की संकल्प संख्या इक्कीस सौ आठ के तहत आंदोलनकारियों को मिलने वाली सुविधा से जुड़ी प्रस्ताव जारी किए थे, लेकिन वर्तमान Hemant सरकार ने 25 फरवरी 2021 को पूर्व के प्रस्ताव को विलोपित करते हुए नई व्यवस्था लागू की है। लोहरदगा में नेत्रहीन महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म के बाद हत्या। Jharkhand से मानवता को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है। यहाँ नेत्रहीन महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने के बाद मनचलों ने उसकी हत्या कर दी और शव को कुएँ में फेंक दिया।
रेप के बाद हत्या की एक घटना लोहरदगा जिले की है। जिले के कैरो थाना क्षेत्र के बाघी गांव में महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म कर हत्या करने और शव को कुएं में फेंकने की घटना से हड़कंप मच गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.